नमस्कार, शुभ प्रभात। साल का सबसे खूबसूरत दिन आ ही गया है। आप सबको मेरी तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली की लक्ष्मी पूजा काफ़ी सुदीर्घ है, इसीलिए यह वीडियो भी मैंने सुदीर्घ में एक्सप्लेन किया है। आप शाम के लक्ष्मी पूजा के समय बस ये वीडियो प्ले कर सकते हैं। सारे मंत्र, स्तोत्र, आरती आदि सब इसी वीडियो में है। दिन में अगर आपके पास टाइम हो तो ये वीडियो एक बार पूरा देख लीजिए ताकि आपको जनरल आइडिया मिल जाए कि पूजा में क्या-क्या चीज़ें करेंगे। फिर आपको लगेगा ही लगेगा कि शाम को ये वीडियो दोबारा पक्का प्ले करना है। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। दिवाली ऐसा त्यौहार है जो हर प्रांत, राज्य और विदेशों में भी मनाए जाने वाला विशेष त्यौहार है। दीपावली का अर्थ है दीपों का आवली, यानी दिए की श्रृंखला। ये पूरे पाँच दिनों का त्यौहार है। आपने मेरे धनतेरस और छोटी diwali puja के वीडियो देखे होंगे। यह भाई दूज तक मनाया जाता है। देवताओं और असुरों के द्वारा समुद्र मंथन के क्रम में माँ लक्ष्मी समुद्र से इसी दिन अवतरित हुई थी। उसी दिन माँ लक्ष्मी का विवाह भगवान विष्णु के साथ संपन्न हुआ था और सभी जगह रोशनी की गई थी। अतः माँ लक्ष्मी का पूजन और रोशनी करना तभी से प्रचलित है। सुनिए समुद्र मंथन वाली लक्ष्मी जी की कथा। समुद्र मंथन से कुल चौदह तरह के रत्न आदि उत्पन्न हुए थे। उनको सुरों यानी कि देव और असुरों ने आपस में बांट लिया था। पहले हलाहल विष निकला, फिर क्रमशः कामधेनु गाय, उच्चैःश्रवा घोड़ा, ऐरावत हाथी, कौस्तुभ मणि, कल्पद्रुम ग्रंथ, रंभा नामक अप्सरा, अप्सरा के बाद महालक्ष्मी निकली। कहते हैं कि महालक्ष्मी के रूप में सोना निकला था जिसे भगवान विष्णु ने धारण कर लिया। इसके बाद वारुणी नामक मदिरा, फिर चंद्रमा, फिर पारिजात का वृक्ष, फिर पांचजन्य शंख, धन्वंतरी भगवान जी और अंत में अमृत निकला था। समुद्र मंथन के दौरान लक्ष्मी जी की उत्पत्ति भी हुई। लक्ष्मी अर्थात श्री और समृद्धि की उत्पत्ति। कुछ लोग इसे सोने से जोड़ते हैं, लेकिन कुछ लोग इसे देवी मानते हैं। समुद्र मंथन से उत्पन्न लक्ष्मी को कमला कहते हैं, जो दस महाविद्याओं में से अंतिम महाविद्या है। जब माता लक्ष्मी जी का स्वयंवर का आयोजन हुआ, माता लक्ष्मी जी ने पहले से ही मन ही मन में विष्णु जी को पति रूप में स्वीकार कर चुकी थी, लेकिन नारद मुनि जी भी लक्ष्मी जी से विवाह करना चाहते थे। नारद जी ने सोचा कि यह राजकुमारी हरि रूप पाकर ही उनका वरण करेगी। तब नारद जी विष्णु भगवान के पास हरि के समान सुंदर रूप मांगने पहुंच गए। विष्णु भगवान ने नारद की इच्छा के अनुसार उन्हें हरि रूप दे दिया।
हरि रूप लेकर जब नारद राजकुमारी के स्वयंवर में पहुंचे तो उन्हें विश्वास था कि राजकुमारी उन्हें ही वरमाला पहनाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। राजकुमारी ने नारद को छोड़कर भगवान विष्णु के गले में वरमाला डाल दी। नारद जी वहां से उदास होकर लौट रहे थे तो रास्ते में एक जलाशय में उन्होंने अपना चेहरा देखा। अपने चेहरे को देखकर नारद जी हैरान रह गए क्योंकि उनका चेहरा बंदर जैसा लग रहा था। हरि का एक अर्थ विष्णु होता है और एक वानर होता है। भगवान विष्णु ने नारद को वानर रूप दे दिया था। नारद समझ गए कि भगवान विष्णु ने उनके साथ छल किया। उनको भगवान पर बड़ा क्रोध आया। नारद सीधे वैकुंठ पहुंचे और आवेश में आकर भगवान को श्राप दे दिया कि आपको मनुष्य रूप में जन्म लेकर पृथ्वी पर जाना होगा। जिस तरह मुझे स्त्री का वियोग सहना पड़ा है, उसी प्रकार आपको भी वियोग सहना पड़ेगा। इसलिए राम और सीता के रूप में जन्म लेकर उन्हें वियोग सहना पड़ा। कार्तिक अमावस्या के दिन ही भगवान श्री रामचंद्र जी अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ चौदह वर्षों के वनवास और रावण का वध करके अयोध्या लौटे थे। उनके आगमन की खुशी में पूरे अयोध्या वासियों ने पूरे देश को मिट्टी के दियों से सजाया था। यह बेहद सुंदर कथा दिवाली को ज़रूर सुनी और सुनाई जाती है। चलिए अब पूजा आरंभ करें। दिवाली का पूरा दिन ही शुभ होता है, इसीलिए आप किसी भी समय पूजा कर सकते हैं। आज राहुकाल के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अमावस्या के दिन राहुकाल का दोष नहीं लगता है। फिर भी आज के दिन कुछ खास योग बन रहे हैं इन समयों पर, जो पूजा के लिए भी अति उत्तम है। सुबह आठ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक, सुबह साढ़े दस बजे से लेकर दोपहर के एक बजे तक, दोपहर डेढ़ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक, फिर शाम को साढ़े सात बजे से लेकर रात के सवा बारह बजे तक। अब मैं आपको diwali puja के सामग्री एक बार बता दूं। अगर आपको diwali puja के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सामग्री नहीं पता तो आप एक बार ये सेक्शन ज़रूर देख लें ताकि आप इनका इंतज़ाम कर सकें, नहीं तो आप नेक्स्ट सेक्शन पर स्किप कर सकते हैं। आप इन आइटम्स का स्क्रीनशॉट निकालकर आसानी से पूजा सामग्री शॉपिंग भी कर सकते हैं। मैं सारे आइटम्स दोहराऊंगी नहीं क्योंकि टाइम बहुत लग जाएगा। आप पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए प्लीज़। सबसे पहले दीपक जलाएं। अग्नि को साक्षी मानकर हम पूजा शुरू करेंगे। घी का दीपक भगवान की मूर्ति के बाईं यानी कि आपके दाईं ओर एवं धूप, जल, फल, पात्र दाईं ओर यानी कि आपके बाईं ओर ही स्थापित करें। इसे याद रखने के लिए इस तरह सोचें कि भगवान अपने हाथों से खाएंगे तो अपने बाएं हाथ से जल और फल उठाएंगे, तो उस तरफ रखें। जलपात्र एवं कलश में गंगा जल भर लें। गंगा जल अगर उपलब्ध ना हो तो आपके घर से शुद्ध पानी प्रयोग करें।
तांबुल बनाने के लिए पान के पत्ते को उल्टा करके उस पर हल्दी कुमकुम डालकर लौंग, इलायची, सुपारी एवं कुछ बताशा रखें। पूजन में पूर्व अथवा उत्तर दिशा में मुख करके बैठें। कुश आसन पर परिवार के साथ बैठ जाएं। पूजा करते समय पत्नी हमेशा पति के बाएं ओर बैठे। अगर आप भगवान के तस्वीर भी देखें तो पत्नी हमेशा पति के बाएं तरफ होती है। इसके दो अर्थ बताते हैं, एक कि पति के दिल के पास पत्नी रहती है और दूसरा कि जब भगवान बाण, अस्त्र आदि उठाते हैं तो दाएं हाथ से अस्त्र चलाते हैं तो पत्नी उनके बाएं ओर रहती है। दो चौकी या पटरे लें। यदि चौकी उपलब्ध ना हो तो थाली प्रयोग कर सकते हैं। पहले चौकी पर सफ़ेद वस्त्र बिछा लें, क्योंकि सफ़ेद रंग माता लक्ष्मी को सबसे प्रिय रंग है। वह पैदा तो हुई थी दीपावली के अमावस्या में, जो साल का सबसे काला रात होता है, लेकिन उन्हें पसंद है तो दूध सा सफ़ेद रंग। चौकी पटरी या थाली इस तरह सजाते हैं। चौकी को तैयार या ये चिन्ह उस पर बनाने का एक सीक्वेंस है, इसी तरह बनाएं। ये सारे चिन्ह अनामिका उंगली से बनाते हैं या आप आम का एक छोटा सा स्टेम लेकर उससे भी बना सकते हैं। चौकी के ऊपरी भाग के बीच में स्वस्तिक बनाएं। चौकी के मध्य भाग में ठीक स्वस्तिक के नीचे ब्रह्मा, विष्णु एवं शिव के निमित्त तीन लंबी खड़ी लकीरें ऊपर से नीचे की ओर खींचें। चौकी के निचले भाग में वायव्य कोण यानी कि उत्तर पश्चिम में नवग्रह मंडल हेतु चावलों के नौ पुंज या रोली से नौ बिंदु बनाएं। नेतृत्व कोण यानी दक्षिण पश्चिम में ऊपरी भाग में सप्तमातृका हेतु चावल से त्रिकोण में सात सात पुंज या रोली से बिंदु बना लें। निचले भाग के बीच में षोडशमातृका हेतु चावल अथवा रोली घोलकर सोलह बिंदु बनाएं। नवग्रह मंडल एवं षोडशमातृका के बीच सर्प बनाएं। स्वस्तिक के ऊपर दोने या एक छोटी कटोरी में दो सुपारी को अलग अलग लाल मोली लपेटकर रखें। दूसरी चौकी पर लाल वस्त्र बिछाकर श्री लक्ष्मी गणेश सरस्वती जी की मूर्ति या तस्वीर के साथ साथ श्री विष्णु जी की मूर्ति या तस्वीर भी रखें। आप चाहें तो कुबेर यंत्र भी रख सकते हैं। इसे सामने वाली चौकी के दाईं ओर है। सामने वाली चौकी के बाईं ओर अर्थात ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व में चावल से आठ दल बनाकर जल से पूर्ण कलश रखें। कलश में दुर्बा, गंगा जल, सुपारी, हल्दी गांठ और सिक्का डालें। उसमें आम के पत्ते डालें। कलश में कलावा बांधें। पुनः उसके ऊपर चावल से भरा पात्र रखें।
पात्र पर लाल वस्त्र में लपेटकर या कलावा बांधकर नारियल रखें। कलश पर स्वस्तिक बना लीजिए। प्रसाद, वस्त्र, फल, मिठाई, खील, बताशे, दीपक, भेंट सामग्री इत्यादि सामने की ओर रखें। अब पवित्रीकरण करेंगे। पंचपात्र में से फूल अथवा चम्मच द्वारा थोड़ा जल अपने बाएं हाथ में लेकर दाएं हाथ की चारों उंगलियों से पूजा की सारी सामग्री व उपस्थित सभी व्यक्तियों पर जल छिड़कते हुए यह मंत्र का उच्चारण करते हुए सभी सामग्री और उपस्थित जन समूह के साथ अपने आप को भी पवित्र कर लें। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्व अवस्थांगतः अपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स बाह्य अभ्यन्तरः शुचिः। ओम पुंडरीकाक्षः पुनातु, ओम पुंडरीकाक्षः पुनातु, ओम पुंडरीकाक्षः पुनातु। अब आचमन करेंगे। चम्मच से दाएं हाथ में जल लें। अब ओम केशवाय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए जल को पी लें। फिर चम्मच से दाएं हाथ में जल लें। अब ओम नारायणाय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए जल को पी लें। फिर से दाएं हाथ में जल लें। अब ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए जल को पी लें। फिर ओम ऋषिकेशाय नमः कहते हुए दाएं हाथ के अंगूठे के मूल से होंठों को दो बार पोंछकर हाथों को धो लें। अब पृथ्वी पूजन करते हैं। अपने दाएं हाथ में पुनः थोड़ा जल लेकर जल को पृथ्वी पर छिड़कें तथा पृथ्वी पर सफ़ेद और लाल चंदन, पुष्प व चावल छोड़ें। इसके बाद दीपक पूजन करते हैं। अब पुष्प हाथ में लेकर दीपक का ध्यान करते हुए तथा पुष्प दीपक के पास छोड़ें। फिर गुरु वंदना करते हैं। गुरु का चित्र, गुरु ना हो तो महालक्ष्मी को ही गुरु माने। चौकी पर दाएं हाथ की ओर स्थापित करें। सर्वप्रथम गुरु के चित्र को गीले वस्त्र से पोंछें। उसके बाद रोली, धूप, दीप, चंदन, पुष्प आदि चढ़ाएं। फिर दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करें। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरः, गुरु साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ गुरुवे नमः। ॐ परम गुरुवे नमः।
ओम परातारत् गुरुवे नमः। ओम परमेष्टि गुरुवे नमः। ओम गुरु पंक्ते नमः। अब समय है मंगल तिलक का। दाएं हाथ से तिलक लगाएं। इसके बाद मोली को पुरुष की दाएं कलाई और स्त्री की बाएं कलाई पर बांधें। मोली बांधते वक्त हाथों में कुछ सिक्के या अक्षत पकड़कर बांधें, खाली हाथ ना बांधें। मोली बांधते हुए रक्षा सूत्र मंत्र का उच्चारण करें। रक्षा सूत्र मंत्र इस तरह है। यन बद्धो बलिः राजा दानवेन्द्रो महाबलः तेन त्वामनुबध्नामि रक्षे माचल माचलः। अब स्वस्ति वाचन करते हैं। दाएं हाथ में अक्षत, पुष्प एवं तांबूल लेकर स्वस्ति वाचन करें। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्ताक्षरेय अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिः दधातु। अब श्री गौरी गणेश जी की स्मरण करेंगे। दाएं हाथ में अक्षत पुष्प लेकर इस मंत्र पर ध्यान करें। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बुफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पादपङ्कजम्। शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। अभीप्सित अर्थसिद्ध्यार्थपूजितो या सुरासुरैः सर्वविघ्नहरः तस्मै गणाधिपतये नमः। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। अब अक्षत एवं पुष्प को गणेश अंबिका पर समर्पित कर दें। अब सभी देवताओं, गौरी, गणेश, विष्णु इत्यादि को नमस्कार करेंगे। हाथ में अक्षत लेकर नाम के साथ साथ थोड़ा थोड़ा अक्षत छोड़ें। ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। अक्षत छोड़ें। ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः। अक्षत छोड़ें। ओम मातृपितृचरणकमलेभ्यो नमः। अक्षत छोड़ें। ओम एतत् कर्म प्रधान देवता महालक्ष्म्यै नमः। अक्षत छोड़ें। इति नमस्कृत्य।
अब समय है संकल्प लेने का। बिना संकल्प के पूजन पूर्ण नहीं होता, इसलिए संकल्प करें। दाएं हाथ में जल, पुष्प, अक्षत, गंध, सिक्का, पान का पत्ता और सुपारी लेकर यह मंत्र से संकल्प करें। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। अपने क्षेत्र, शहर, मोहल्ला, मकान संख्या उच्चारण करें, यानी कि अपना एड्रेस उच्चारण करें। क्षेत्रे मसोत्तमे मासे कार्तिक मासे कृष्ण पक्षे शुभतिथौ अमावास्यां दीपावली पुण्यपर्वणि बुधवासरे शुभ पुण्यतिथौ। अपने गोत्र का नाम ले। गोत्रः, अपना नाम ले। नामे हम मम सकुटुम्बस्य सपरिवारस्य दीर्घायुः आरोग्यः ऐश्वर्य आदिवृद्धि अर्थ पुत्र पौत्रादि सुख प्राप्ति अर्थ आदित्य आदि नवग्रह अनुकूलता सिद्धि अर्थ व्यापार अभिवृद्धि अर्थ स्थिर लक्ष्मी प्राप्ति श्री महालक्ष्मी प्रीत्यर्थ महालक्ष्मी पूजनम कुबेरादीनां च अर्थ सर्व अभीष्ट फलाप्राप्ति धर्म अर्थ काम मोक्ष चतुर्विध पुरुषार्थ सिद्धि प्राप्ति अर्थ श्री महालक्ष्मी तद अंगत्वेन निर्विघ्न अर्थ गणपति आदि देवानां पूजनच्च करिष्ये। अब सभी वस्तुओं को भूमि पर छोड़ दें। अब ओमकार आदि पूजन करेंगे। ध्यान हाथ में पुष्प लेकर नमस्कार करें। ओमकारम बिंदु संयुक्तम नित्यम ध्यायन्ति योगिनः कामदम मोक्षदम चैव ओमकाराय नमो नमः। पुष्प एवं तांबूल ओम के ऊपर छोड़ दें। अब पुष्प हाथ में लेकर श्री का ध्यान करेंगे। ओम श्रीश्च ते लक्ष्मीः च पत्न्या वहोरात्रे पार्श्वे नक्षत्राणि रूपम आश्विनौ व्यात्तम ईशान्नीशानमुम ईशान सर्वलोकम ईशान। पुष्प श्री के ऊपर छोड़ दें। अब हाथ में पुष्प लेकर अलग अलग ब्रह्मा, विष्णु एवं शिव जी का ध्यान करेंगे। पद्योनिम चतुर्मूर्ति वेदगर्भ पितामहम आवाहयामि ब्रह्माणं यज्ञ संसिद्धि हेतवे। ॐ भूर्भुवः स्वः ब्रह्मणे नमः।
अब पुष्प ब्रह्मा जी को समर्पित करें। शंख चक्र गदा पद्महस्तं गरुड़वाहनं किरीटकुण्डलधरं विष्णुम् आवाहयामि अहम्। ॐ भूर्भुवः स्वः विष्णवे नमः। पुष्प विष्णु जी को समर्पित करें। त्रिनेत्राय नमः तुभ्यम् उमादेहार्थधारिणे त्रिशूलधारिणे तुभ्यं भूतानां पतये नमः। ॐ भूर्भुवः स्वः रुद्राय नमः। पुष्प शिव जी को समर्पित करें। हाथ में पुष्प लेकर सर्प देवता का ध्यान करें। नमोस्तु सर्पेभ्यो ये के च पृथ्वीमनु ये अंतरिक्षे ये दिवित्येभ्यः सर्पेभ्यो नमः। पुष्प सर्प देवता को समर्पित कर दें। इति पंचोपचार पूजनम। अब षोडशमातृका पूजन करेंगे। हाथ में पुष्प लेकर षोडशमातृका का ध्यान करें। गौरी पद्म शची मेघा सावित्री विजया जया देवसेना स्वधा स्वाहा मातरो लोकमातरः। धृतिः पुष्टिः तथा तुष्टिः आत्मनः कुलदेवताः गणेशेन अधिके हि एतावृद्धौ पूज्यात्मः तु षोडश। हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हुए षोडशमातृका पर पुष्प एवं तांबूल समर्पित करें। इति षोडशमातृका पूजनम। अब सप्तघृत मातृका पूजन करेंगे। हाथ जोड़कर सप्तघृत मातृका पर पुष्प एवं तांबूल अर्पित करें। श्री लक्ष्मी ही धृति ही मेघा स्वाहा प्रज्ञा सरस्वती मांगल्येषु प्रपूज्यन्ते सप्तैत घृतमामरः। अब नवग्रह पूजनम करेंगे। हाथ में पुष्प लिए नवग्रह पर पुष्प एवं तांबूल अर्पित करें। ब्रह्मा मुरारिः त्रिपुरारंतकारी भानुः शशि भूमिसुतो बुधश्च गुरुः च शुक्रः शनि राहु केतवः सवे ग्रहाः शांतिकरा भवन्तु।
अब शुरू होती है श्री महालक्ष्मी पूजनम। <laughs> लक्ष्मी प्राप्ति के लिए लक्ष्मी मंत्र कमल गट्टे या फिर स्फटिक की माला पर जपना अधिक उत्तम होता है। ध्यान रहे कि पूजा करते समय या मंत्र उच्चारण करने के समय हाथ कभी भी खाली ना रहें, हाथ में फूल या चावल अवश्य रखें। अब इस मंत्र पर ध्यान करें। या सा पद्म आसन स्था विपुल कटितटी पद्मपत्रायताक्षी गंभीर आवर्तन नाभिः स्तन भरनमित शुभ्रवस्त्र उत्तरीया या लक्ष्मीः दिव्यरूपैः मणिगणखचितैः स्नापिता हेमकुंभेः सा नित्यं पद्महस्ता मम वस्तु गृहे सर्वमांगल्ययुक्ता। श्री महालक्ष्म्यै नमः। ध्यानं समर्पयामि। पुष्प माँ लक्ष्मी के चरणों में छोड़ दें। अब माँ लक्ष्मी का आवाहनम करेंगे। हाथ में अक्षत लेकर इस मंत्र से माँ लक्ष्मी का आवाहन करेंगे और अक्षत को माँ के चरणों में छोड़ दें। ओम सर्वलोकस्य जननीं सर्वसौख्यप्रदायिनीं सर्वदेवमयी ईशां देवीम् आवाहयामि अहम्। ओम महालक्ष्म्यै नमः। आवाहयामि, स्थापयामि। अब माँ को आसन देंगे। दाएं हाथ में पुष्प लीजिए। ओम तप्त कांचन वर्णभम मुक्तामणि विराजितम अमलं कमलं दिव्यम आसनं प्रतिगृह्यताम्। ओम महालक्ष्म्यै नमः। आसनं समर्पयामि। आसन के रूप में पुष्प महालक्ष्मी के पास छोड़ दें। अब माता के चरण धोएंगे पाद्यम से। ओम गंगाधितीर्थ संभूतम गंधपुष्पादिभिर्युतं पाद्यं ददामि आहं देवी गृहान आशु नमोस्तुते। ओम महालक्ष्म्यै नमः। पादयोर्पाद्यं समर्पयामि। ओम महालक्ष्म्यै नमः। पाद्यं समर्पयामि। और ये जल मूर्ति के आगे या माँ लक्ष्मी के चित्र को दिखाकर चांदी के सिक्के पर चरण धोने के लिए समर्पित करें। अब अर्घ्य देंगे। एक अर्घ्य में गंध, अक्षत, पुष्प लीजिए। ओम अष्टगंध समायुक्तं स्वर्णपात्र प्रपूरितं।
अर्घ्यग्रहाणमत्ततं महालक्ष्म्यै नमोस्तुते। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। हस्तयोः अर्घ्यं समर्पयामि। अर्घ्य मूर्ति के आगे अथवा माँ के चित्र को दिखाकर चांदी के सिक्के पर समर्पित करें। अब माता के मूर्ति या तस्वीर को गंगा जल और पंचामृत से नहलाएं। अगर तस्वीर है तो गंगा जल और पंचामृत तस्वीर पर छिड़क दें। स्नान कराने के बाद वस्त्र अर्पण करें। अब माता को गंध, सिंदूर, कुमकुम, अक्षत, पुष्प, पुष्पमाला, दुर्वा, इत्र की शीशी अर्पण करें। इसके बाद हम अंग पूजन करेंगे। मंत्र के हर एक लाइन के बीच में आपको माता को रोली और पुष्प समर्पित करना है। ओम चपलाय नमः पादौ पूजयामि। ओम चंचलाय नमः जानुनी पूजयामि। ओम कमलाय नमः कटिं पूजयामि। ओम कात्यायन्यै नमः नाभिं पूजयामि। ओम जगन्मायत्रे नमः जठरं पूजयामि। ओम विश्ववल्लभाय नमः वक्षः स्थलं पूजयामि। ओम कमलवासिन्यै नमः हस्तौ पूजयामि। ओम पद्मनाभये नमः मुखं पूजयामि। ओम कमलपत्राक्षये नमः नेत्रयं पूजयामि। ओम श्रियै नमः शिरः पूजयामि। ओम महालक्ष्म्यै नमः सर्वाङ्गं पूजयामि। इति अंगपूजा। अब अष्ट महालक्ष्मी पूजन करेंगे। इसमें भी हर लाइन के बीच में आप कुमकुम, चावल और पुष्प चढ़ाएंगे। ओम आद्यलक्ष्म्यै नमः। ओम विद्यालक्ष्म्यै नमः। ओम सौभाग्यलक्ष्म्यै नमः। ओम अमृतलक्ष्म्यै नमः। ओम कामलक्ष्म्यै नमः। ओम सत्यलक्ष्म्यै नमः। ओम भोगलक्ष्म्यै नमः। ओम योगलक्ष्म्यै नमः। इति अष्टलक्ष्मी पूजनम। अब माँ को धूप, दीप और नैवेद्य समर्पण करें और हाथ मुख धोने के लिए भी थोड़ा सा पानी समर्पण करें। अब माता को दक्षिणा समर्पित करें। जो भी दक्षिणा आप समर्पित करते हैं, अगले दिन किसी ज़रूरतमंद को या फिर मंदिर में भी आप दान कर सकते हैं। अब श्री हनुमान जी के सिंदूर में देसी घी मिलाकर घोल बनाएं। स्याही से भरी दवात को माँ महालक्ष्मी के सामने पुष्प तथा अक्षत पुंज पर रखकर घोल से दवात पर स्वस्तिक बनाएं और मोली बांध दें। अब माँ लक्ष्मी मंत्र का जाप 18 या 108 बार करें।
ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्म्यै नमः। अब सरस्वती माता की पूजा करेंगे। इसके लिए हाथ में पुष्प ले ले। ओम शारदा शारदाम्भोज वदना वदनाम्बुजे सर्वदा सर्वदा अस्माकं सन्निधिं सन्निधिं क्रियात्। वीणा पुस्तकधारिण्यै श्री सरस्वत्यै नमः। इति सरस्वती पूजनम। अब कुबेर पूजनम करेंगे। माँ लक्ष्मी के आगे एक लाल वस्त्र बिछाएं, उस पर हल्दी, धनिया, कमलगट्टा, द्रव्य, दूर्वा रखें। अब धूप, दीप, अक्षत, रोली एवं चंदन से पूजा करें। बांध कर थैला बना लें। हाथ में चावल और फल लेकर प्रार्थना करें और चावल तथा पुष्प तिजोरी में छोड़ें। धनदाय नमस्तुभ्यं निधिपद्म अधिपाय च भगवन् त्वत् प्रसादेन धनधान्य आदि संपदः। प्रार्थना कर पूर्व पूजित हल्दी, धनिया, कमलगट्टा, द्रव्य, दुर्वादि से युक्त थैली तिजोरी में रखें। इति कुबेर पूजनम। अब दीपमालिका पूजनम करेंगे। किसी थाली या परात में दीपक को प्रज्वलित कर महालक्ष्मी के पास रखें तथा ओम दीपावल्ये नमः इस नाम मंत्र से गंध, पुष्प और चावल द्वारा दीप ज्योति का पूजन कर प्रार्थना करें। अपने कुलाचार यानी कि कुल परंपरा के अनुसार रंगोली बनाएं। धान का लावा यानी कि खील, फल, ईख, पानी फल इत्यादि पदार्थ दीप ज्योति, गणेश, महालक्ष्मी तथा आवाहित सभी देव देवताओं को समर्पित करें। अंत में सभी प्रज्वलित दीपकों को संपूर्ण गृह में रखें। दीपक इस प्रकार रखें कि घर का प्रत्येक कोना रोशन हो। इति दीपमालिका पूजनम। अब पूजा के अंत तक पहुंच गए हैं। गणेश जी और माँ लक्ष्मी जी की आरती गाएंगे।
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, माथे सिंदूर सोहे मूसे की सवारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। अंधन को आँख देत कोढ़िन को काया, बांझत को पुत्र देत निर्धन को।
माया। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। हार चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लड्डुअन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। दीनन की लाज रखो शंभु पुत्र वारी, मनोरथ पूरा करो जय बलिहारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा।
अब लक्ष्मी आरती।
ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता। तुमको निश दिन सेवत, तुमको निश दिन सेवत, हरि विष्णु विधाता। ओम जय लक्ष्मी माता। उमा रमा ब्रह्माणि तुम ही जग माता, मैया तुम ही जग माता। सूर्य चंद्रमा ध्यावत, सूर्य चंद्रमा ध्यावत, नारद ऋषि गाता। ओम जय लक्ष्मी माता। दुर्गा रूप निरंजनी सुख संपत्ति दाता, मैया सुख संपत्ति दाता। जो कोई तुमको ध्यावत, जो कोई तुमको ध्यावत, रिद्धि सिद्धि धन पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। तुम पाताल निवासिनी तुम ही शुभदाता, मैया तुम ही शुभदाता। कर्म प्रभाव प्रकाशिनी, कर्म प्रभाव प्रकाशिनी, भवनिधि की त्राता। ओम जय लक्ष्मी माता। जिस घर में तुम रहती सब सद्गुण आता, मैया सब सद्गुण आता। सब संभव हो जाता, सब संभव हो जाता, मन नहीं घबराता। ओम जय लक्ष्मी माता। तुम बिन यज्ञ ना होते वस्त्र ना कोई पाता, मैया वस्त्र ना कोई पाता।
खान पान का वैभव, खान पान का वैभव सब तुमसे आता। ओम जय लक्ष्मी माता। शुभ गुण मंदिर सुंदर क्षीरो दधि जाता, मैया क्षीरो दधि जाता। रत्न चतुर्दश तुम बिन, रत्न चतुर्दश तुम बिन कोई नहीं पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। महालक्ष्मी जी की आरती जो कोई जन गाता, मैया जो कोई जन गाता। उर आनंद समाता, उर आनंद समाता, पाप उतर जाता। ओम जय लक्ष्मी माता।
महालक्ष्मी जी से क्षमा प्रार्थना करें कि पूजा में अगर कोई भी गलती या कमी रह गई हो तो उसे क्षमा कर दें। अंत में आपकी इच्छा मन में ही दोहराएं। दीपावली पूजन के पश्चात सभी सामग्री देवी एवं देवताओं की स्थापना को सारी रात यथास्थान रहने दें। विसर्जन अगले दिन करें। ध्यान रहे कि गणेश जी और लक्ष्मी जी की मूर्ति को विसर्जन नहीं करना है। एक वर्षा रखना होता है। अगले वर्ष नए मूर्तियों की पूजा के बाद ही पुराने वर्ष की मूर्ति को विसर्जन करते हैं। अगर आप पुराने मूर्तियों का ही पूजन करना चाहते हैं तो पंचामृत और गंगा जल से नहलाकर साफ कपड़े से पोंछ दें। चढ़ाई हुई दक्षिणा किसी ब्राह्मण को या मंदिर में दान करें। तो इसी से दीपावली पूजा संपन्न होती है। दीपावली के साथ साथ नए वर्ष की आपको फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्ते।